हेलो फ्रेंड्स, जब भी मेहमान आते हैं तो हम लोग सोचते हैं कि क्या सब्ज़ी बनाएँ। तुरंत दिमाग में आता है कि पनीर का सब्ज़ी बनाएँ, लेकिन आज हम पनीर को छोड़ के दूसरा कुछ सब्ज़ी बनाएँगे जो मेहमान को बहुत ही अच्छा लगेगा और चाट चाट के खाएँगे। वो बोलेंगे, आपने कैसे बनाया? पनीर से भी ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी है। हमने यहाँ पर कढ़ाई में ले लिया है तीन चम्मच सरसों का तेल। उसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज। हमने इसे गोल्डन ब्राउन कर लिया है, देखिए। और प्याज डालने के बाद हम यहाँ पर डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। इसको भी अच्छे से भून लेंगे और गैस का फ्लेम को मीडियम में रखेंगे। ये सब्ज़ी बनाना बहुत ही आसान है और तुरंत मेहमान पहुँच जाएँगे तो हर घर में ये सब्ज़ी रहता है। हम लोग इसे तुरंत बना के सर्व कर सकते हैं। ये देखिए, अदरक लहसुन भी अच्छे से पक गया है। अब हम यहाँ पर डालेंगे टमाटर का प्यूरी। हमने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है और ग्राइंड कर लिया है और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसके बाद डालेंगे पाउडर मसाले। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और इसमें एक चम्मच डालेंगे कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। सारे चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। अब यहाँ पर डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने से क्या होता है, टमाटर हम लोग का अच्छे से जल्दी से पक जाता है। ये देखिए, मसाला हम लोग का अच्छे से भुन गया है और गैस का फ्लेम यहाँ पर लो कर देंगे। लो करने के बाद यहाँ पर डालेंगे दो चम्मच दही। दही डालने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा, सब्जी का स्वाद। दही को कंटिन्यू चलाते जाएँगे। ये देखिए, मसाला अच्छे से भुन गया है। ये सब्जी बहुत ही आसान है बनाना और हर घर में ये मसाला सब मिलता है और उसी मसाला से हम आज बनाएँगे। ये देखिए, मसाला भुन गया है और यहाँ पे हम डालेंगे soyabean. soyabean को हमने अच्छे से बॉईल कर लिया है और आलू को भी अच्छे से बॉईल कर लिया है। आलू को हमने बड़े-बड़े पीसेस में काट लिया है और मसाले के साथ हम यहाँ पर इसको फ्राई करेंगे। जितना आप फ्राई करेंगे उतना ही टेस्टी बनेगी ये soyabean आलू का सब्जी। soyabean आलू का सब्जी बहुत अच्छे से भुन गया है। अब इसमें डाल देते हैं पानी। ग्रेवी आप जितना रखना चाहते हैं उतना पानी डालिएगा। हम यहाँ पे सेमी ग्रेवी रखेंगे, इसीलिए हम थोड़ा सा कम पानी डाल रहे हैं और इसको कवर कर देंगे मीडियम आंच में 10 से 15 मिनट तक। ये देखिए, हम लोग का soyabean आलू का सब्जी अच्छे से बन के तैयार हो गया और मेहमान को परस दीजिए।